तो आप हम कल हमने resonance के canonical stability के order से stability order of canonical structure वहाँ तख हमने revise कर लिया था यहाँ पर हम आगे का segment लेकिन उससेफ़े हम jestiko करते तो देखो यहाँ पर question stability order stability order of the following of the following resonating resonating structure will be ठीक है structure will be यह हमको कुछ कोशन दिया गया है कुछ के कुण कुण से बटा यह हमारा फर्स्ट है कल में ने लिखवाया था आपको तरीका कैसे निकालना है यह हमारा फर्स्ट कुछन यह यह पहला उप्शन है फिर दूसरा उप्शन हमारा है बच्चो यहाँ पर यह दूसरा उप्शन है यह वाला ठीक है दूसरा option यह वाला है कि तीसरा option है हमारा बच्चो तीसरा option है हमारा यहाँ पर यह वाला ठीक है यह हमारा तीसरा option है ठीक है और इसके बाद यह हमारा फॉर्ट option है ठीक है यह हमारा फॉर्ट option है ठीक है यह हमारा फॉर्ट option है ठीक है यह हमारा फॉर्ट option है सबसे हमपस चारों ऑपको तरीकह बता है तबसे पहले हम क्या करतेrob तीधकि पहले आपको पॉलर न पॉलर। में यहां कर नहीं है कोई चारज नहीं है इसलिए आपका और यहां बच्चों polar और यह आपका हो जाएगा बच्चों यहाँ पर polar ठीक है तो इन समय सबसे ज़्यादा stable हो गया बच्चों आप के बाद कोन होगा बच्चों समझते हैं अप देखाओ फिर्स्ट के बाद आपको इस चीज सेमझना है यह अपका नॉन पोलर है या आपका फोलर है ठीक है अब इसमें पॉइंट वाली बात यह है कि अब आपको ध्यान दे लेना है पकॉइंट पर कि हमको कुन सा इसमें यू द्यू यो योस करना है 사건 वाला हो गया उन पॉलर के बा आपकी number of pi bond आपका यहाँ पर कौन से structure में ज्यादा होगा तो आप देख सकते हो कि number of pi bond इसमें भी एक था इसमें भी एक था लेकिन यह non polar था यह आपका polar था तो number of pi bond इसमें ज्यादा है देखो यह आपका एक pi bond आ गया ठीक है इसके बाद हमको क्या देखना होता है इसके बाद हमको देखना होता है higher electro negative element carry negative charge more easily तो higher electro negative element देखो यहाँ पर ok उपर minus है यहाँ ok उपर क्या विच्चो प्लस है अब बताओ which one is more stable ok उपर minus ज्यादा इस्टेबल होता है कि ok उपर plus तो आप समझ सकते हो यहाँ पर ok उपर minus ज्यादा इस्टेबल होगा कि ok उपर plus तो ok उपर minus ज्यादा इस्टेबल होगा इस compare to ok उपर plus से higher electro negative element carry negative charge more easily तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चो यहाँ पर यहाँ पर कारवन में प्लस रखा है यहाँ पर कारवन में माइनस कारवन में माइनस रखावा यहां कारवन में प्लस तो लेकिन higher electro negative element carry negative charge more easily तो यहाँ पर आपका आ जाएगा क्या जाएगा बच्चो यहाँ पर थर्ड थर्ड के बात क्या आ जाएगा फॉर्ड तो यह फेक्टर हमको ध्यान रखने यह आपका इसका क्या बच्चों यहाँ पर stability का order यह हमारा stability का order हो गया तो आपको इस तरीके से ध्यान रखना है यह तो था हमारा question जो कि आपके resonance से resonating structure के stability से related है ठीक है अब यह में एक दो question और करते बच्चों ताकि हमको और भी concept अच्छे से समझ में आ जाए ठीक है अब देखो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर एक दो question में अब हम समझ लेते हैं यहाँ पर एक दो question और अच्छे से समझ लेते हैं यहाँ पर हमारा आप देखो इधर अगला question अगला question अगला question आपको समझना है कि arrange in the increasing order of arrange in the increasing order of increasing order of order of resonance energy अब resonance energy के increasing order में आपको जमाना है पहला आए option आपका इसको यह पहले का first second third यह हो जाएगा बच्छो आपका ठीके ठीके यह हो गया आपका बच्छो यहाँ पर ठीके बी option अब बी option में पहले का यहाँ पर first क्या जाएगा बच्छो यहाँ पर बी option में यहाँ पर यह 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 ठीके आप अब बी option में देख लेते बच्छो CH2- single bond CH double bond CH और second आपका है बच्छो यहाँ पर CH3CO- ठीके यह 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 य पर लावा आपका कौनसा C, D option है बच्चों यहां पर आपका, D option आपका कौनसा है बच्चों, ध्यान रखना नए D option कैसे होगा बच्चों यहां पर, D option है आपका यहां पर, D option है यहां पर पहला, D option है CH3, CH double bond CH, CH, single bond CH, double bond CH, NH2, ठीक है यहां पर second है आपका, CH3, CH double bond CH, single bond CH, double bond CH, OH, थर्ड है आपका, CH3, CH double bond CH, single bond CH, double bond CH, CH2, यह है आपका, ठीक है, अब आपको इसमें क्या करना है, resonance energy के order में आपको arrange करना है, सबसे पहले हम समझ लेते हैं, resonance energy होता क्या है, resonance energy बेटा, आपका energy होता है, जो दखो, यहां पर तीन टैप के canonical structure बनते हैं, किसी भी compound के आपके तीन टैप के canonical structure बनते हैं, यह canonical structure थर्ड, यह canonical structure 2, यह canonical structure 1, और canonical structure 1 से जो hybrid तक आने में, जितनी energy release होती है, इसी energy को हम क्या बोलते है, resonance energy, मतलब किसी most stable canonical structure से hybrid, स्ट्रक्चर में आने के लिए, जितनी energy हमें release करनी पड़ती है, वो सभी energy को हम क्या बोलते है, resonance energy, अब resonance energy का निकालने का तरीखा, step समझना, step बाइसी करना, सबसे पहले resonance energy हम कैसे निकालते हैं, उसको निकालने का तरीखा में आपको बता देता हूँ, यहाँ पर यह resonance energy, step समझना, आप देखो, resonance energy का formula क्या होगा, stability of most canonical structure, मतलब यह आपका energy level है, यह चीज़ समझना, energy, मतलब canonical, most stable canonical structure की energy, minus hybrid की energy, दोनों के बीच का जो गेप होगा, that is called resonance energy, क्या यह resonance energy होगा, नहीं होगा, क्या यह होगा, नहीं होगा, हमको हमेशा most stable canonical structure से ही लेके चलना होता है, इस चीज़ को ध्यान रखो, अब देखो, स सबसे पहले aromatic, aromatic का सबसे ज़ादा, then after non-aromatic, उसके बाद आपका कुछ का होता है, बच्चो, anti-aromatic, anti-aromatic का resonance energy सबसे कम होगा, यह तो था aromatic की case, उसके बाद, उसके बाद, किस के case में आता है, बच्चो, उसके बाद, एक और case आता है, बच्चो, यहाँ पर, उसके बाद, मैं of resonatic element, number of resonatic element, मतलब resonatic element, जितना ज़्यादा होगा, उतना ज़्यादा आपका resonance energy होगा, उसके बाद, उसके बाद, किस का case आता है, उसके बाद आता है, बच्चो, यहाँ पर, अगर मैं प्रियोडिक टेबल में left to right जाओंगा, तो हमेशा क्या देखूंगा, बच्चो, electro negativity, higher electronegative element can not donate long pair, long pair of electron in a conjugated system, मतलब conjugated system में higher electronegative element कभी भी अपना long pair नहीं देगा, क्योंकि वो ज्यादा electronegative है, वो अपने पास ही रखना पसंद करेगा, और अगर top to bottom जाएंगे तो क्या होगा, बच्चो, size बढ़ेगा, size बढ़ेगा, जितना ज़्यादा size बढ़ेगा, तो बड़े size बाला item, बड़े size बाला item, आपका resonance करके जो pie bond बनाएगा, वो क्या बनाएगा, weak बनाएगा, weak बनाने की वज़े से उसकी resonance and energy क्या हो जाएगी, कम, तो यहाँ पर size बढ़ेगा, तो आपकी resonance and energy क्या हो जाएगी, कम, एक बढ़ेगा, अगर size बढ़ेगा, size बढ़े एक और पॉइंट आता बच्चो हमेशा ध्यान एकना identical identical canonical structure का हमेशा ज़्यादा होगा as compared to always always more resonance energy मतलब जी जो identical होगा उसका सबसे ज़्यादा होगा यह चार पॉइंट के हिसाब से आप लोग सारे question को deal कर सकते हो यह ध्यान रखना मस चार पॉइंट अगर आपको ध्यान रखेंगे सबसे पहले aromatic non-aromatic anti-aromatic उसके बाद आप क्या करोगे बच्चो number of resonatic element क्या करोगे यहां पर number of resonatic element ठीक है उसके बाद आप क्या करोगे यहां प पर periodic table देखोगे periodic table में left to right जाओगे तो electronegativity देखना है top to bottom जाना है तो आपको size देखना है ठीक है और उसके बाद अगर कोई कोई भी इन समय सो कोई नहीं बचा तो last option हमारे पास identical का है ठीक है आप देख लेते हैं यहां पर यहां पर देख लेते हैं पहले question में पहले question में अबना आप लोग देखो पहले question में aromatic non-aromatic और anti-aromatic तो यह में बाद में आपको define करूंगा लेकिन पर इस चीज को समझ दो अब देखो यहां पर आपका क्या है यह भी aromatic यह भी aromatic यह भी aromatic है ना यह भी अरोमेटिक यह भी aromatic यह भी aromatic यह भी aromatic तो आपको क्या ध्यान ल कितने 626 पाइ एलेक्ट्रों कितने हैं जतरी तो धड़के सबसे जब से उसके बादREE के बाद füst ठीक है यह आपका होगा इसमें बताओ इसमें अगर मैं इसका रेजुनेटिक स्ट्टुक्चर बनाना चाहूँगा तो क्या बनेगा C3 ये इधर जाएगा ये उपड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा C3 O minus double bone CO और यहाँ पर क्या हो जाएगा ये यह जाएगा ये यहां जाएगा तो क्या बनेगा बच्चो CH2 double bond CH CH2 minus ठीक है यहां पर CH2 double bond 2 minute यहां पर OH कर लो यहां पर आप लोग OH कर लेगा यहां पर आप लोग इसको OH कर लो तो यहां पर OH होगा तो OH क्या करेगा अपना OH आपका इसको देगा अपना लोग पर इसको देगा और जब और अपना लोग पर इसको देगा तो यहां पर क्या बन जाएगा OH+, चाहिए ये दोनों structure similar है, नहीं है, ये दोनों structure आपके similar है, identical है, तो identical वाले का resonance energy ज्यादा होता है, हमेशा as compared to non-identical, तो first का ज्यादा होता है as compared to second, ठीक है, अब इसमें क्या करेंगे, अब देखो, इसमें अंतर का है, point of difference, ये फ्लोरीन और क्लोरीन में, अब देखो, फ्लो इसमें देने के बाद यहाँ pie bond बनेगा, और इसमें देने के बाद यहाँ pie bond बनेगा, चाहिए pie bond strong होगा, चाहिए pie bond कौन सा strong होगा आपका, ये वाला या ये वाला, obviously ये वाला क्योंकि, अब फ्लोरीन का size क्या होता है, छोटा, अब फ्लोरीन का size छोटा होगा, तो फ्लोर की कम होगी तो यहां पर फ़र्ष्ट का ज्यादा होगा किससे सेंदी से और यहां देख लेते हैं, आब यहां कौन सा लगाएंगे यह दिदे देखो, नन ऐर भी किह Además and numbers of resonating elements, । इलेक्ट्रण यहां पर भी कतने हैं, यहां पर फॉर्पे लेक्ट्रण, तो लेंस नजर आ रहा है अब देखो यह अपना लोन पेड़ देगा और यह अपना लों पेड़ देगा देदा देखो यह पर प्रडूड की जादा कि इसकी कि आप खुद समझ सकते हैं ऑक्षिजन की एलेक्टो निगतिवीटी जादा होगी तो क्या वह लों पेड़ को शीट किसी लिए बच्चो थ़र्ड की लिए क्लिक। काफीoure काफ़ी सिंपल है था ओpow फो लोगन आप लोगो को अच्छे से निकालनी है और उनकी kसे से निकालनी है ठीक है तो यह दूनों कंसेप्ट आपको आगे होंगे आई होग कि आप लोगों को अच्छे से आगे होंगे अब हम चलते बच्छों एरोमेटिक और नोन एरोमेटिक से रिलेटेट कंसेप्ट पर ठीक है तो दिख लेते हैं कोछीक का कुण hm a कि दोन है एड़िए कि कग चाहिए ंच ड़ता है ये तीनुह को कंसेट्ट आप आप देखो ड़तेए है हूं इनु Another । घंटी इरु में इंटी ड़तीओं च्थकिश्पन होता हुआ बच्शो जो आपका साइकली को साथ साथ प्लेनर हो साथ साथ 4N प्लस 2 पाई इलेक्ट्रोन के रूल को फोलो करें ठीक है एंटी अरोमेटिक कौन होगा बच्चो आपका एक क्या हो साइकली को प्लेनर हो और आपका क्या हो फोर एन पाई इलेक्ट्रोन को फोलो करें और नौन अरोमेटिक क्या होगा बच्चो जो आपको कुछ भी फोलो ना करें मतलब जो आपके अधिक कल देथे ना तो आपके क्या हो अर्บे ना ही आपके गर्रमेटिक हो ना अधर अरो मीटिक को खो स्वर्भर मॉझी अकॉर्डिंग बात खान से स्ञ usability के अकोरिग बच्चो ऐसे अगर में बात करना चाहँ गां तो उसुद्द को समझना अगर मैं M.O.T के अकोरिंग बात करना चाहं गों मोटी के अकोरिंग और आइरोमेटिक में टाइयग्राम में आइरोमेटिक इसमें क्या होगा बच्चो और और мы बपर दियान डिश्राइब अपन आप अजाएका चलो में कुछ questions हम लोग करते हैं इस से related then after आपको समझ में आएगा और इसमें सबसे important बाते एरोमेड stability किसकी ज़्यादा होती है stability हमेशा आपकी ज़्यादा होती है aromatic aromatic के बाद non-aromatic non-aromatic के बाद non-aromatic के बाद anti-aromatic anti-aromatic हरे ठीक है ठीक है यह आपके disability का order होता है यह बाद होता है आपकी किससका order को करुमक यह बात है तो इसको थोड़ा से समझ लों आप लोग gonna चलो आप इस से रिलिटिड कॉश्यंज पिर Dé utilise Saat सबसे पहले आप लोग भी साथ में करिएगा वी वीडियो को पोस्ट करके वीच एज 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 एरोमेटिक कमपाउंड कौन सा इसमें एरोमेटिक कमपाउंड है ठीक है फ़र्स्ट आपको बताना है पहला इसमें से कौन सा एरोमेटिक कमपाउंड है फ़र्स्ट सेकेंड थर्ड और यह आपका पॉर्थ थिक है अब बताना है आपको इसमें से कौन सा आपका वह आरोमेटिक कमपाउंड है ठीक है आरोमेटिक कौन सा आपको बताना है तो इसका इसका आंसर क्या आएगा अब इसमेंदेगे पूरा इस्ट्रक्चर क्या है बच्चो इस्ट्रक्चर आपका साइक्लिक है साइक्लिक है यहां पर क्या है प्लेनर है और कितने पाइ एक दो तीन चार पांच शे जिक्स पाइ यहां पर कितने पाई एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ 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 पाई एलेक्ट्रों ने तो यह आपका क्या होगा एंटी अरोमेटिक एंटी अरोमेटिक बस ऐसी मिश्टिक मत करना बच्चो यह एंटी अरोमेटिक है लेकिन यह एंटी अरोमेटिक नहीं होगा क्योंकि इसका जो इंटर्नल एंगल है वह आपका थेटा मतलब अगर यह अपने आपको एंगल स्टेंड के हिसाब से नोन प्लेनर कर देगा तो यह इस बात का ध्यान अखो यह इंपोर्टेंट था इसलिए मैं ऐसे ही डाले थे अब देखो यह भी आपका क्या है बच्छो साइकलिक है चलो साइकलिक होने के साथ साथ यह क्या है बच्छो नोन प्लेनर क्यों है बच्छो क्यों कि यहां पर SP3 हाइब्रिड है और नोन प्लेनर होने की वज़े से यह अब क्या हो जाएगा बच्छो नोन अरोमेटिक कौन सा हो कौन सा होगा बच्छो यह आपका नोन अरोमेटिक अब इसमें देख लेते हैं यहाँ पर क्या होगा बचो यह आभर कि ऐसा लग रहा है बिलकुल सही है अगर यह आपका अगर यह आपका आरउमैटिक है तो यहाँ का एंगल बचो आपका एप्रोक्सिमेट 135 तक जाएगा जो कि यहां तो SP2 Hybrid होने की वज़े से एंगल कितना होता है 125 से आपका 135 से तो आपका कम होता है 120 डिगरी का एंगल होता है अब यहां पर 120 डिगरी का एंगल होगा जब यहां पर 120 डिगरी का एंगल होगा तो क्या करेंगे 120 डिगरी का एंगल है यहां पर 1 35 है तो यहां पर अगर. अगर यहां पर का इंगल इस्ट्रेंच डवलप हो रहा है तो इंगल. इसका मतलब क्या बोलेगा बच्चो इस question को किईसे करेंगे angle strain develop हो रहा है जब यहाँ पर अगर आपका angle strain डवलप हो रहा है तो यह anti-aromatic में तो नहीं रहे गए यह अपने आपको क्यों ना change कर दे तो यह अपने आपको टब शेप में change कर दे था कौन से कौन से शेप में बच्चो टब शेप में और टब शेप कैसा होता बच्चो इसका इस तरीके से आपका टब शेप में कनवर्ट कर देगा आपने आपको अपने आपको कौन से शेप में कनवर्ट कर देगा बच्चो यह टब शेप में तो यहां पर यह क्या हो जाएगा नोन प पट पढ़ा गया कि कैसे कैसे हम non aromatic कौन से आपके non aromatic कौन से आपके anti-aromatic होंगे ठीक है आई होब सो के यह आपको यह ब अच्छ से समझ में आ गया होगा अब हम चलते बच्चो next question पे तो neste question हमारा देखते बच्चों यहां पर हम लोग देखते हैं यहां पर हमारा अगला वीच ओफ द अभी वीच ओफ द फॉल्वाइंग इस वह एरोमेटिक कंपॉंड सिमिलर कॉश्चन है ऑप्शन अलग कर देते हैं बच्चों हम लोग ऑप्शन अलग कर देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए ठीक है ना अब देखो यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर यह आपका प्लस चार्ज है ठीक है यहाँ पर आपको क्या है सेकंड यह भी एच यह भी एच यह इधर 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 सुरी यह आपका इधर और इधर थड़ है आपका यह वह रापस से आगया आपका बहुत बड़ी अकुशन है बार बार आ रहा है तो आपको देधे ध्यान रखना है आपको और एक यह वाला फोर्थ अब आपको बताना है कि कौन सा आपका इसके अंदर अरोमेटिक है कौन सा आपका इसके अंदर अरोमेट होगा इसको अब हम जानते हैं सबसे पहले सबसे पहले इस वाले शेप को हम को करना आना चाहिए अब इसको कैसे करते बच्चो इसका मतलब इसके अंदर एक प्लस है तो एक प्लस चार्ज घूंग रहा है ठीक है और बाकी रेजोनेंस में पाई पॉंड है ठीक है इसका मतलब यह है ठीक है और और कहीं अगर ऐसा लिखा हो तो उसका मतलब क्या मानेंगे बच्चों हम लोग सिंपल वात है उसको हम लोग लिखेंगे ऐसा इसको हम लोग चलो कहीं अगर लिखा हो ऐसा तो उसको हम क्या लिखेंगे यहां प्लस चार्ज घूम रहा है और यहां डबल बॉंड है कहीं अगर लिखा हो हमारा ऐसा कहीं अगर लिखा हो हमारा ऐसा तो इसका मतलब हम क्या लेंगे यहां पर माइनस चार्ज घूम रहा है अंदर तो हम इसको लेंगे दो पाई बोंड के साथ आपका कोई माइनस चार्ज रेजोनेंस में इसका मतलब यह है कि प्लस चार्ज के साथ दो प्लस चार्ज के साथ आप पूरा resonance में, plus charge के साथ compound पूरा resonance में, इसको मैंने इस form में convert कर दिया, आप लोग भी इस form में convert करना है जान ले, इसको मैं ऐसे लिखूंगा ना, अंदर plus charge घूंग रहा है ये partial bond, ठीक है, अब यहाँ पर सब जगह आपको इसे मिला रहे, चलो आप देख लेते हैं, यह आपका क्या होगा Cyclic है, planar है planar है और 4 pi electron है, 4 pi electron मसलब यह क्या हो जागा anti-aromatic, क्या हो जागा बच्चों यह आपका anti-aromatic, ठीक है, यह आपका क्या होगा बच्चो, cyclic है non planar है, non planar कैसे यह वाला यह आपका SP3 होता है NON-Plainer है, और कितने PIE electronics है, 4Pie electronics है, मतलब क्या हो जायगा बच्च sait अब का, NON-Plainer होते ही, यह आपका क्या हो हो जायगा, नो NON-A bought a pannel, इतना जादा जाना ही नहीं है, इतना जादा हमको लेना ही नहीं है, रिस्क, इसमें क्या हो जायगा बच्च फिर व summoned आ गया है, हम बोल सकते हैं इसको एनुलीन एक दू तीन चार पांच्छे साथ एनुलीन एट एनुलीन कंपाउंड क्या होता है रिंग होता है जिसके अल्टरनेट पॉजिशन पर पाइबॉन प्रेजेंट हो बस इस चीज को ध्यान लखो यहां पर यह क्या है यहां पर आपका सैक्लिक ह सैक्लिक है प्लेनर है ठीक है प्लेनर है और यहां पर क्या है बच्छो आपका सैक्लिक है प्लेनर है और कितने पाई एलेक्टरन है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस दस पाई एलेक्टरन है इसका मतलब यह क्या होगा बच्छो आपका अरोमेटिक तो अरोमेट लेकिसे से रिलेटाइड को देखर लिए यहां पर अब दफोग यहां पर एक और कॉशन में लेटा हो यहां पर अकम अब आधि धार कॉशन देख लिए अग्सलेन एक्सप्लें को लेक्स्फ्लें है दो explain the aromaticity of following compound by MOT ठीकर आपको MOT से explain करने है आपको compound करिंगा पहला compound है आपका ये ठीक है, दूसरा है आपका, ये वाला, तीसरा है आपका, ये वाला, फॉर्ट है आपका, बेंग जीन ठीक है, आपको इससे अरोमेटिसिटी, डिफैन करना है, तो कैसे करोगे मिच्चो, मैंने आपको बताया था, शार्प कोर्णर को हमेशा नीचे बनाने का है, ठीक है, तो एमोटी से, यहाँ पर एक कोर्णर है, तो एक बना दिया, यहाँ पर दू कार्बन है, तो मैंने दू बना दिया, अब देखो, इसके अंदर कितने पाई मोट है, इसके अंदर आपके एक, कितने पाई एलेक्ट्रोन है, इसके अंदर दू पाई एलेक्ट्रोन है, तो दू पाई एलेक्ट्रोन, पेर्ड है कि अन पेर्ड है, पेर्ड होने की वज़े से यह क्या होगा, तीन चार पांच छे तो यहां पर भी क्या है बच्छो आपका पेर्ड है और पेर्ड होने की वज़े से क्या हो जाएगा बच्छो यह अभी आपका एरोमेटिक इस तरीके से हम इसको डील कर लेंगे काफी सिंपल है ठीक है अब इसमें शार्प कॉर्णनर पर बनाना पड़े अब कितने पाई एक्ट्रों है बच्छो यहां पर यहां पर पाई एक्ट्रों है एक तो एक तो ine Jan jaw तो यह क्या हो जाएगा अनemi में अब यहां अनमलेक्ट्रों परजेंट हिसलिए हम इसको एंति हैं क्या बलेंगे इसको एंटे अरॉमेटिक इसको हो इक बना दिया यह तो यहां पर आएंगे उसी इसाफ से बनाने कितने पाई एलेक्टने बच्छो इसमें इसमें सिक्स तो यहां पर क्या है और जब यह आपका प्रेड हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा तो इस तरीके से हम यहां पर आपके एमोटी थेयरी से भी हम लोग डिटिफाइन कर सकते हैं मैंने कॉपी में कर आया हुआ है आप एक बार पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा ठीक है नेक्स नेक्स्टक्षोन नेक्स्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक्ष्टक् है इन फॉलोओंग इंटिफाइड एरिमेटिक कमपाउड इन फॉलोओंग आपको और समें से देखो पहला है ऑप्षण पहला कोशन था यहाँ पर यह आपका एंड एचग धीकिए दूसरा है आपका यहाँ पर है एंड कि दीसरा यह आपका फोर्थ है आपका फिफ्ट है आपका यहाँ पर ठीक है शिक्स्थ फिफ्ट है यहाँ पर इस चीज को समय लेते हैं ठीक है फिफ्ट है काफी एजी है एक और सेवंत ठीक है इंसम में समझना है आपको तो देख लेते हैं अरुमेटिक कंपॉर्ण नहीं तो यहाँ पर कितने हैं वेटा आप लोगों को थेयरी पढ़ाई होगी थेयरी के इसाब से चलना है बस आप लोगों को बस एक शोट में ध्यान अरग करते हैं वह आपके पाई अलेक्टर नहीं होते हैं यापका सैक्लिक होगा Hmm दिखरा है सैक्लिक यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर है प्लेनर है नहीं इस का मतलब कितने पाई एक दो तीन आप यहां पर कितने पाई इलेक्ट्रों ने देखो यह वाला लोंग पर आपका पाटिसिपेट नहीं करेगा डबल बॉंड के बागल वाला जिए वाला ही करेगा एक दो तीन चार पांच छे यह वाला नहीं करेगा ध्यान अखना ठीक है तो कितने होगे सिक्स पाई अब इसका कांट कर लेके देखो साइक्लिक है साइकलिक है यह रेजनेंस फॉर्टिसपेट करेगा यह सारे कारवन आपके एसपी चू ए मतलब यह क्या है वर आपका प्लेनर रहे है और कितने पाई अक्रों ने एक दो तीन चाल पांच छी छह पाई एलेक्ट्रोन है मतलब क्या हो जाएगा यहापका क्या हो जाएगा एरोमेटिक यह भी आपका इरोमेटिक है इसमें देखो इस कोशन में यहां पर आपका SP3 hybrid है तो यह और यहां पर क्या हो जाएका नॉनॉ आरोमेटिक खीके में अब इसको समझते यहांपर यहांपर कया हो जाएगा अब Fundra बोती चार इक हो मतलब यहां पर क्या हो जाएगा बच्छों यहां पर जाएगा एंटी-आरिमयंटिक के रूल को वॉलो करे रहा है अंप कंटे के ? जैना की है पूरी है पूरे रिंग में रेजोनेयस है इसनी है आपको प्लैनर है, आप देखो कितने पाई एलेक्ट्रों है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ये वाला नहीं आएगा, तो दस पाई एलेक्ट्रों है, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हो जाएगा, ये भी आपका क्या है बच्चो एरोमेटिक है, अब यहाँ पर काउंट करते हैं, ये पूरा साइकलिक है, ये भी आपका क्या है बच्चो, प्लैनर भी है, और यहाँ पर कितने पाई एलेक्ट्रों ने, देखो, लोन पेर आपका कहां पाटिसे, या या लोन पेर आपका पाटिसेपेट नहीं करेगा, एरोमेटिक, ठीक है, तो यहाँ पर एरोमेटिक कितने हैं, पाच, पाच कंपाउंट्स आपके कितने हैं, अरोमेटिक है, बस इस तरीके से आपको कॉश्चन को डील करना है, काफी एजी कॉश्चन है, एक दो बार करोगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, और कोप बार को देख लेते हैं, बच्चो, र्येजल है, बच्चो, बाता दिया है, बच्चो में है, यह फिरा अप लोगों को ठीक है, हम कानो नीकल हाइब्रेटी Emperor कोश्चन को भी देख लेते हैं, ता कि आपको और क्रहा बिजाए हो जाए है, एंपा है, हैह अब दिखो और अरे इंग्रीजिंग ओडर ओफ ओडर ओफ इस्टेबिलिटी आपको कंपॉंड को इंक्रीजिंग ओडर में आरेंज करना है ठीक है तो कैसे करेंगे बच्चो कोशन में आप लोगों को बता देता हूं आप लोगों को समझने हैं खुछ से कोशिश करना है एक बार पहले वीडियो को खुछ करके देन आफ्टर आपको दील करना यहाँ पर सीइच ड्बल बोन चérer आपको थरड है आपको क्या CH3 O PLUS CH SINGLE BUNCH CH CH 2 PLUS यह है आपका उप्शन अब देखो आपको इस कोशन को कैसे डील करोगे बच्चो यहाँ पर आपको देखना है कि इस कोशन को डील करने का तरीका क्या है के इस कोशन को काफ़ियां हैं आप लोग समझ सकते हुँ कि इस कोशन इस question का जो पहला option है पहला option पहले option में क्या है non-polar है पहला option क्या बच्छो आपका non-polar है तो non-polar होने की वज़े से first option सबसे ज़्यादा stable अब second और third में second और third में second और third में आप लोग देखोगे कि second में आपका backbonding हो गया है second में आपका क्या हो गया है backbonding हो गया है Oh बना होने की वज़ासर बैक बाक्न होने की वाड़ क्या वर जातका थार्ड, अगना है और हम स्यंसे बोल सकते हglass number of pie bond में कितने हैं इस में number of pie bond, number of pie bond एग और इस दॉन और इस दॉन आप क्点े आ जाएगा बच्चों यहां पर second तो इस तरीक से हम इस question को deal कर सकते हैं जो जोगी काफी easy है ठीक है अब हम देख लेते हैं बच्चों Last Question ठीक है तो यहहीं प्रोडक्ट find the product product of following reaction of following reaction तो एक ची ध्यान रखना हमको product find out करना है in reactions का CL AG CLO4 minus second यहाँ पर देख लेते हैं O यहाँ पर CH2 N.A.H इसका मुझे product find out करना है ठीक है और इसके अलावा इसके अलावा एक और question देख लेते हैं बच्चों इसमें तीन चार question देदेता हूं बच्चों में ताकि आपका cover हो जाए ताकि आपका cover हो जाए ठीक है इसमें देख लेते हैं इसी में यहाँ पर CH2 यहाँ पर यह यह इसको देख लेते हैं इसी में यह और question यह वाला यह बी आर यह आपका बी आर ठीक है इस तरीके से यहाँ पर आपका क्या बनेगा उसको देख लेते हैं आईसो ऑक्टेन दो अबनेट आँ यह आपका CL और यहाँ पर आपका CL SP CL 5 यह आपका option है और एक ही बच्चो आपका यहाँ पर NH3 के साथ इस तरीके साथ हमको reaction देखना है बस तो अब हम समझते हैं इस question को कैसे deal करेंगे last question है इसको ध्यान से समझ लेना बच्चो अब देखो AGCL AGI BSBI AGBR हमेशा क्या होता है precipitate मनाता है तो पहले question में क्या है बच्चो गशो यहां से झवाइटन निकलेगा शुरुआत में यह क्या बच्चो न नौन एरउमैट нрав agency च्रूवात पैजन नौन एरउमैटेंटेट और इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ अभी अभी आपको पहले कोशन में बताया था इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ यह आपका CLO 4 माइनस ठीके अब यहाँ पर इस कोशन में क्या करेंगे NAH हमारा क्या है बच्चो B से ठीके और यहाँ से क्या निकलेगा हमारा H माइनस अब देखो यह वाला बोंड आपका टूटेगा कहां अंदर की और और यहाँ पर दोनों में इलेक्ट्र नेगेटिविटी यह बाहर की और अभी यह क्या है अभी यह टूटेगा तो यहाँ पर क्या जाएगा बच्चो माइनस चार्ज यहाँ पर क्या जाएगा CH2 प्लस यहाँ पर O माइनस और यहाँ पर कौन सा चार्ज आ जाएगा बच्चो प्लस चार्ज अब देखो यह माइनस प्लस आपका पक्या हो जाएगा बच्चों यह आपका एक बोंड बना लेगा मायनस खुड़ के तो मेा एक बोंड बना लेगा तो यहां पर ओ के साथ कौन जुड जाएगा एन आए और यहां पर ह किसकी साथ चाह सुदि यदस यह पर क्या बन जाएगा स 그건 तो यह क्या करेगा जितना भी क्लोरिन होगा सारे क्लोरिन को एकसेप्ट कर लेगा और यहां से भी आपके क्लोरिन को से क्लोरिन को एकसेप्ट क्लोरिन और फिल से गलेघ्थ क्लोरिनौ प्लॉरिन गएभी आनियोसरे में अश। बना करेगा तो किसमें convert हो जाएगा समझना cl minus जब sbcl5 के साथ reaction करता है तो आपका sbcl6 minus हो जाता है तो इस तरीके से आपका यहां पर आपका aromatic compound बनेगा कहीं कहीं बुकों में इसको इस तरीके से भी निखावा है तो आप लोग ड़ड़ना नहीं है simple question से इस तरीके से आप लोग तरीके का क्या है लूइस बेस और लूइस बेस क्या करता है बच्चो अब एनिस थ्री का काम जानों जो एच प्लस के साथ reaction करके क्या बना लेता है अब क्या करेगा यहां से अगर मैंने कोई भी एक एक एच निकाल दिया तो यहां पर शुरुआत में यह क्या था नो नो न अगर यहां से कोई भी एक एच निकाल दिया तो इसके पर कौन सा चार्ज आएगा माइनस चार्ज तो एचुली यहां पर माइनस चार्ज आएगा और यहां पर यह इस तरीके से एच हो जाएगा और यहां पर जो यह एच निकलेगा वो इसके साथ reaction करके नेच 4 प्लस बना होता है तो वो reaction आपकी क्या होती है feasible और ये बात भी आप लोग समझ चुके होंगे thermodynamics में कि feasible reaction के लिए entropy जो डेल्टा जी लेस देन जीरो एंड रियक्शन क्या होती है maximum exothermic reaction होनी चाहिए ये तीनों चीज अगर आपके satisfy कर रही है तो तो मितलब आपका reaction तो reaction के feasibility भी हम इस तरीके से निकाल सकते हैं और इस से related आपको question भी आपसे पूछा जा सकता है I hope कि आज आपको पूरा resonance aromatic से related question आप लोगों को आ गए होंगे next lecture में हम hyperconjugation hyperconjugation related question inductive inductive से related mesomeric से related और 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 फिर हम mesomeric से related question को deal करेंगे ठीक है then after हम आगे की और move करेंगे कि आपको किस तरीके से फिर carbocatine, carboanine intermediate और intermediate के बाद हम acid base के बारे में बात करेंगे I hope so कि आपको यहां तर लेक्चर समझ में आया होगा so thanks for watching this